हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.6 का Question number 6। तो Question number 6 क्या कहता है? A piece of wire seven upon eight metre long broke into two pieces. एक वायर है, उसकी लेंथ कितनी है? सेवन अपॉन एट मीटर, और इस वायर को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। One piece was one upon four metre long, how long is the other piece. तो यहाँ पे इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि ये हमारी एक वायर है, ठीक है, इसकी लेंथ दे रखी है सेवन अपॉन एट मीटर्स, ठीक है, ये हमारी टोटल लेंथ है। अब इसमें क्या किया गया है कि इसका एक, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, एक पीस जो है वो वन अपॉन फोर है, तो हम मान लेते हैं कि वो इतना पीस है, ये हमने ले लिया वन अपॉन फोर, ठीक है। तो अब हमसे पूछा है कि ये कितनी लेंथ होगी। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है कि ये टोटल है, टोटल में से इसको हम माइनस कर देंगे तो हमें ये मिल जाएगा। तो यानी ये सब्सट्रैक्शन का क्वेश्चन है, और इसको हम नंबर से भी समझ सकते हैं। अगर ये हम मान लेते हैं कि वायर है समझने के लिए, और इसकी टोटल लेंथ हमने फाइव मीटर ले ली, और हमसे कहा कि इसको दो, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें से एक पार्ट जो है उसकी लेंथ है टू मीटर, तो इसकी कितनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो हम इस फाइव में से टू माइनस कर दें, या फिर इस तरह से सोच सकते हैं कि टू में हम ऐसा क्या ऐड कर दें जो फाइव बन जाए, क्योंकि ये टोटल तो फाइव है, तो टू में हम थ्री ऐड कर देंगे तो ये फाइव हो जाएगा, और इसी तरह से फाइव में से अगर हम टू माइनस कर देंगे तो हमें थ्री मिल जाएगा। तो सब्सट्रैक्ट करना आसान होता है, तो वही चीज़ हम यहाँ करेंगे, सेवन अपॉन एट में से हम वन बाई फोर को माइनस कर देंगे। लेकिन चूंकि लैंग्वेज का क्वेश्चन है तो पहले हमें लैंग्वेज भी लिखनी पड़ेगी, ये ज़रूरी होती है। यहाँ पे लिखेंगे टोटल लेंथ ऑफ वायर, तो वायर की टोटल लेंथ कितनी है, सेवन अपॉन एट मीटर। आगे लिखेंगे length of one piece, one piece, तो एक पीस की जो लेंथ है वो कितनी दे रखी है, वन बाई फोर मीटर। अब हमसे पूछा है length of the other piece, तो यहाँ पे लिख लेंगे पहले length of the other piece, ये क्या आ जाएगा हमारा, टोटल में से वन बाई फोर को माइनस कर देंगे। अब यहाँ पे ये एट है, ये फोर है, लाइक फ्रैक्शन तो है नहीं, तो पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, इनको, इनके डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये एट दे रखा है, यहाँ पे ये फोर दे रखा है, तो इसको तो एट हम बना सकते हैं, तो यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरह से भी देख सकते हैं, या फिर हम एलसीएम निकाल के भी देख सकते हैं। फोर और एट का एलसीएम जो है वो एट आता है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, एट है, ये एट है, तो नीचे हम एक बार एट लिख लेंगे, इस सेवन को लिख लेंगे, माइनस टू वन ज़ा टू, सेवन में से टू जाएगा फाइव, फाइव अपॉन एट बचेगा। तो इसका मतलब ये जो बचा हुआ पीस था इसकी लेंथ कितनी है, फाइव अपॉन एट, इस तरह से।
क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।